Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput and I am not a NEET teacher. NEET की तैयारी कर रहे बच्चों को पढ़ाने वाला शिक्षक नहीं हूं मैं, लेकिन मैं एक शिक्षक हूं। और इस बार सन 2024 में जो नीट का एग्जाम हुआ, एग्जाम होने से लगाकर रिजल्ट आने तक का ये जो पूरा एपिसोड था, इस पूरे एपिसोड में जितनी गलतियां हुई हैं, अब इन्हें गलतियां कहो या फिर जानबूझ के की गई सारी की सारी हरकतें कहो, इन सारी चीजों को देखते हुए एक शिक्षक होते हुए मैं चुप नहीं रह सकता हूं। Unitedly we all are with our students. तो हमारे जितने भी बच्चे हैं, जिन लोगों ने अभी इस साल नीट का एग्जाम दिया था, तो उस पूरी प्रोसेस में जितनी भी गलतियां, उन सारी गलतियों के खिलाफ एक साथ आवाज उठाकर हम आप लोगों के साथ हैं। आखिरकार हुआ क्या है, तो अगर ब्रॉडली हम समझे चीजों को, तो फिफ्थ ऑफ मई 2024 को नीट का एग्जाम होता है। National testing agency NTA, national testing agency NTA ये एग्जाम कंडक्ट करवाती है। और एनटीए ने ये एग्जाम, इनफैक्ट अगर आप देखेंगे तो देश के सारे ही प्रमुख परीक्षाएं जो है वो एनटीए के द्वारा कंडक्ट करवाई जाती है। नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा एग्जाम्स करवाए जा रहे हैं और ये एग्जाम्स वो एग्जाम्स है जिन पे देश का भविष्य निर्भर करता है, चाहे वो जेई हो, चाहे वो नीट के एग्जाम हो, चाहे वो सीयूईटी के एग्जाम हो। और इन सारे एग्जाम्स को जब आप इतनी जिम्मेदारी से, मतलब आपके ऊपर इतनी, आप तो जिम्मेदारी से नहीं करवा रहे, लेकिन आपके ऊपर जितनी जिम्मेदारियां दी गई है कि वो एग्जाम है जिसके बदौलत एक बच्चे का भविष्य तय हो रहा होता है, वो अपने सारे सपनों को इन परीक्षाओं से जोड़ के देख रहा होता है। और यहां पे इस प्रकार की गलती, मैं सिर्फ रिजल्ट की बात नहीं कर रहा हूं, आज रिजल्ट आया, रिजल्ट के बाद में जब चीजें और ज्यादा उजागर हुई है तब मिलकर सबने आवाज उठाई है, लेकिन उससे पहले से अगर आप शुरू करो तो आपने एग्जाम करवाते समय बच्चों का समय क्यों बर्बाद किया, क्यों गलत पेपर डिस्ट्रीब्यूट किए, यहां पे भी एनटीए की गलती है। अब जब वो सारा ब्लंडर क्रिएट होता है तो उसके फॉलोअप में तभी से रीनीट, बहुत सारे टीचर जो नीट के एग्जाम की तैयारी करवाते हैं, बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स तब से ही बता रहे हैं कि गलतियां हो रही है और ये गलतियां बच्चों का खेल नहीं है, ये बच्चों के भविष्य के साथ खेलने वाली चीज हो रही है। तो इन गलतियों को तभी देखना चाहिए था, सुधार करना चाहिए था। कोर्ट्स तक बातें गई और उसके बावजूद भी जैसे अगर आप देखेंगे तो एवरीवन वाज एक्सपेक्टिंग कि रिजल्ट आएगा, 14 जून तक रिजल्ट आएगा, लेकिन अचानक से 4 जून के दिन रिजल्ट आ जाता है। पहला सवाल यहां पे पूछा जाएगा कि रिजल्ट 4 जून को क्यों आया? इसी दिन देश में इलेक्शंस का माहौल था, क्या आपने उस इलेक्शन के माहौल के साथ में रिजल्ट को पुश करने की कोशिश करी? क्यों? क्योंकि दिस वाज प्रोकास्टेड की दिक्कत तो आएगी। क्यों? क्योंकि जिस तरह से पेपर कंडक्ट करवाने में, और ये एक बार की बात नहीं है, कितने ही ऐसे इंसिडेंसेस हुए हैं जहां पे कोई और बच्चा एग्जाम देके आ जा रहा है, जहां पे सीयूईटी के एग्जाम में पिछले, अभी सीयूईटी को होते हुए 3 साल हुए, सीयूईटी में हर साल तरह तरह के अलग अलग प्रकार की समस्याएं और अभी सीयूईटी का रिजल्ट आना बचा है। क्या इसी तरह से बच्चे मानसिक रूप से प्रताड़ित होते रहे? तो खैर 4 जून को जब रिजल्ट आता है तो ये रिजल्ट अपने आप में बहुत चौंका देने वाला रिजल्ट था। क्यों? क्योंकि all India rank 1 competitive exams में एक रैंक 1 होती है, मतलब कायदे से देखा जाए तो जो आज तक ट्रेंड चला आ रहा था कि पूरे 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 नंबर तो पहले आते ही नहीं थे, अब पूरे नंबर आ रहे हैं, बच्चे पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, पूरे नंबर आने भी कोई डाउट नहीं है, पूरे नंबर आते हैं। 720 नंबर का पेपर होता है, 720 नंबर का पेपर होता है जिसमें 180 क्वेश्चन होते हैं, एक सही सवाल के 4 नंबर और गलत आ, अगर उस सवाल का जवाब गलत दिया तो माइनस वन होता, माइनस मार्किंग है। तो अब क्या हो रहा है, 720 में से 720 लाने वाले बच्चे कितने हैं, 67, 67 ऑल इंडिया रैंक 1 है। मान लिया कि बच्चे पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, सारी चीजें हैं, लेकिन ये कैसी बात होती है कि ये 720 नंबर के अलावा आप नंबर दे रहे हैं बच्चों को 717, 718। अब इस पे क्लैरिफिकेशन आपने दिया है कि ये ग्रेस मार्क्स दिए, टाइम वेस्ट हुआ, ये सारी चीजें, लेकिन इसका जस्टिफिकेशन नहीं आया अभी तक बच्चों के पास में कि वो किस तरह से दिए गए। अब ये 717 और 18 तो प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं है। अगर मान लो एक सवाल छोड़ भी दिया तो 716 नंबर आना चाहिए थे, और अगर एक सवाल गलत भी कर दिया तो 715 आना चाहिए था। ये नंबर अपने आप में डिकोड करना मुश्किल है। ग्रेस मार्क्स के हिसाब से नॉर्मलाइज करके दिए गए, चलो वो भी मान लिया। अब उसके बावजूद भी क्या देखने को मिल रहा है ना, एक सेंटर, हरियाणा के एक सेंटर में आपको देखने को मिल रहा है ये जो 67 बच्चों के रैंक वन आ रहे हैं उसमें से 8 बच्चे एक सेंटर से निकल रहे हैं, 8 बच्चे एक सेंटर से निकल रहे हैं। शायद सारे टॉपर्स उसी सेंटर में जाके एग्जाम देना चाह रहे थे। तो इतनी सारी गलतियां और इतनी सारी गलतियों के बावजूद भी कोई क्लैरिफिकेशन ऐसा नहीं है कि जवाब। देखो यहां पे सिर्फ ये नंबरों का खेल नहीं है, जैसे मैंने पहले बताया कि ये चीज जो है यहां पे आपको कुछ सवालों के जवाब देना होगी। जैसे सबसे पहले तो ये रिजल्ट को प्रीपोन्ड क्यों किया, रिजल्ट प्रीपोन्ड हुआ है, जो डेट अनाउंस करी थी उससे पहले क्यों आया, चुनाव के माहौल में क्या रिजल्ट को दबाने की कोशिश की गई। दूसरी चीज कि अब ये बच्चे जो हैं, इन बच्चों को आगे का क्लैरिफिकेशन क्या, काउंसलिंग स्टार्ट हो गई है, आगे का क्लैरिफिकेशन आप कैसे दोगे कि उन्हें रुकना है, री एग्जाम होंगे, या फिर ये जो ग्रेस मार्क्स से ब्लंडर क्रिएट किया गया है जिससे हो क्या रहा है, जिससे बहुत सारे बच्चे जो हैं वो शायद उनके सेंटर पर दिक्कत नहीं हुई थी, उन्होंने अपना बेस्ट देके आए और वो उस स्कोर को प्राप्त किया जितनी उन्होंने मेहनत करी थी, क्योंकि उन्हें ग्रेस मार्क्स भी नहीं मिले। लेकिन जब आपने दूसरों को ग्रेस मार्क्स दिए ना तो वो उन बच्चों से आगे निकल गए और इन बच्चों की रैंक पीछे रह गई है और पूरा खेल रैंक का है। यहां पे अगर आप समझेंगे 720 नंबर लाने वाले 67 बच्चे हैं तो सबको एम्स दिल्ली भी नहीं मिल रहा है।
सबको एम्स दिल्ली भी नहीं मिल रहा है। अब 720 से ज्यादा नंबर तो ला नहीं सकते, और क्या भरोसा आप शायद 720 से ज्यादा भी दे रहे हो किसी को, अगर ग्रेस मार्क दे रहे थे तो फिर आपने नॉर्मलाइज करके बोला नहीं नहीं 720 ही पर्याप्त है। तो इन सारे सवालों का जवाब जरूरी है और जरूरी से ज्यादा यह है कि समय से पहले दिया जाए। टेस्टिंग एजेंसी के पार्ट पे जो गलतियां हैं वो गिनाने बैठेंगे तो शायद लिस्ट बहुत लंबी बन जाएगी। पॉइंट ये है कि ये एक बहुत अहम और महत्वपूर्ण मुद्दा है। क्यों? क्योंकि इस पूरे एग्जाम के पीछे बच्चे अपना पूरा साल लगाते हैं, सिर्फ एक साल नहीं, कुछ बच्चे ड्रॉप लेते हैं, चार-चार साल लगा देते हैं। और बच्चों के साथ-साथ Parents और उन Parents के साथ-साथ उन Parents के ऊपर जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं वो अपने बच्चों को किस तरह से पढ़ा रहे हैं, किस तरह से एग्जाम्स की तैयारी करवा रहे हैं, तो बहुत सारी चीजें जुड़ी हुई है। सिर्फ एक एग्जाम नहीं है, ये बहुत सारे लोगों के जीवन का एक बहुत ही अभिन्न हिस्सा हो गया है नीट और नीट का एग्जाम। और उस बीच में जब एक नेशनल लेवल की टेस्टिंग एजेंसी एक बार नहीं अनेक बार इतने ब्लंडर क्रिएट करेगी तो that is required to be properly addressed, investigate किया जाए, क्या इसमें चीटिंग हुई थी, क्या पेपर लीक हुआ था। सारे जितने भी सवाल सिर्फ रिजल्ट से ही नहीं, पेपर शुरू करने से लगा के रिजल्ट आने तक के इस पूरे, अ, पूरे प्रोसेस में जो भी गलतियां हुई उनका जवाब देना होगा और ये जवाब जल्द से जल्द दिया जाए। आपको ये बताना होगा कि ये हु विल कंपनसेट इतना लॉस जो हुआ है बच्चों को मानसिक रूप से, और उसी के साथ साथ जैसे अगर आप देख रहे हैं तो बहुत सारे बच्चे जो हैं, अ, हो सकते हैं कि 3-4 साल से अटेम्प्ट दे रहे थे, अ, अब वो फाइनेंशियली भी एक तरह से एग्जॉस्ट हो चुके हैं, तो इसको कॉम्पनसेट कौन करेगा, हु विल कॉम्पनसेट। और दूसरी चीज मैं बच्चों से भी कहना चाहूंगा, देखो होता क्या है, जब हम गलती में होते हैं तो हमें ऐसा लगता है कि यार हमारी गलती है, ये हमें एक्सेप्ट करना होगा। यहां गलती आपकी है ही नहीं। जब गलती आपकी है ही नहीं तो एक साथ मजबूती से खड़े रहेंगे। We, we need to ask this question, we live in a democratic country और जहां पे ये हमारा एक फंडामेंटल राइट है, क्या कि हमें right to education, right to equality चाहिए। अब अगर आप ग्रेस, ग्रेस मार्क्स से ऐसा कुछ कर दे रहे हैं कि जहां इनजस्टिस हो रहा है मार्क्स के डिस्ट्रीब्यूशन में, तो that is required to be properly addressed. तो यहां पे आप, मुझे पता है, देखो मेरे लिए बोलना आसान है कि आप निराश मत होना, मायूस मत होना, साथ रहेंगे, पर पॉइंट ये है कि गुस्सा रहना चाहिए आपके अंदर उस चीज का, क्या कि इस पूरी प्रोसेस में जो भी गलतियां उनमें सुधार और समय से सुधार किया जाए। और भी बहुत सारे Teachers हैं, अ, जो इस मुद्दे को बढ़ चढ़कर उठा रहे हैं, and we all stand strong with you all. तो मजबूती से खड़े रहो, ये मत सोचो कि अब जो हो गया वो हो गया, ऐसे कैसे हो गया, उस चीज पे सवाल उठेगा, उस चीज का समाधान मिलेगा। तो, अ, हिम्मत मत हारना बच्चों, और इन सारी चीजों में सुधार होगा। शर्त यह है कि तुम्हें मजबूती से खड़े रहना होगा। एक एग्जाम से जीवन कभी तय नहीं होता है, मैं हजार बार बोल चुका हूं। तो, अ, अभी शर्त यह है लेकिन कि एग्जाम और एग्जाम से जुड़े हुए नंबर, वो सारी चीजें एक तरफ, अभी बात होगी न्याय की, और उस न्याय के लिए आखिरी दम तक खड़े रहना। अभी के लिए मैं सिर्फ इतना कहूंगा क्या कि will get the justice together, we can, we will. Thank you, thank you very much.